Hi everyone, welcome back to S and K's kitchen. आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही हेल्दी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। चलिए इसे देखते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम मैंने यहाँ पे लिया है ढाई सौ ग्राम के करीब mushroom. इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है और यहाँ पे लिया है थोड़ा सा लहसुन की कुछ कलियाँ, थोड़ा सा ब्लैक पेपर, हाफ बाउल के करीब लिया है चीज़। और यहाँ पे मैंने broccoli के फ्लोरेट्स ऐसे सेपरेट कर लिए हैं। अब इसे हम बॉईल करेंगे। तो पानी ऑलरेडी बॉईल हो चुका था एक, उसमें हमने इसे डाल दिया है। अब इसे एक मिनट तक के लिए बॉईल करेंगे, इससे ज़्यादा आपको इसे बॉईल नहीं करना है। ये देखिए, तो broccoli में देखिए कलर भी काफ़ी अच्छा इन्हेंस हो गया है। अब इसे हम ड्रेन कर लेंगे। बहुत ही सिंपल और हेल्दी रेसिपी है, आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा। अब इसे हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं और चलिए इसे बनाने का प्रोसेस देखते हैं। तो यहाँ पे पैन में हमने डाल दिया थोड़ा सा ऑलिव ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे गार्लिक पेस्ट। इसको थोड़ी देर के लिए सौते करेंगे। गार्लिक पेस्ट को ज़्यादा कुक नहीं करना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे mushroom. Mushroom को यहाँ पे मैंने बॉईल नहीं किया था, इसे अच्छी तरीके से वॉश करके सीधे इसे सौते करेंगे। इस तरीके से देखिए, गैस का फ्लेम मीडियम रखना है आपको। अब इसे एक मिनट के लिए ढक दिया था। एक मिनट बाद ओपन किया है तो देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से सौते हो गया है। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है mushroom को। यहाँ पे हमने boiled broccoli डाल दिया है। इसे भी एक से दो मिनट तक सौते करेंगे मीडियम फ्लेम पे। यहाँ पे थोड़ा सा डाल दूँगी सॉल्ट और थोड़ा सा डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे ऑरेगनो और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। अब इन सबको मिक्स कर देंगे। है ना एक काफ़ी सिंपल रेसिपी, आप इसे ब्रेकफास्ट, स्नैक्स कभी भी खा सकते हैं। अब लास्ट में हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हम चीज़ स्प्रिंकल कर देंगे। चीज़ डालने से broccoli में काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। एक बार आप लोग ज़रूर बनाइएगा। देखिए चीज़ को ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे और चीज़ मेल्ट हो जाए इसलिए हम इसे एक मिनट के लिए इसे ढक देंगे। एक मिनट बाद ओपन किया है तो देखिए चीज़ प्रॉपर मिक्स हो मेल्ट हो चुका है। अब इसे हम सर्व करके ले आते हैं। सो ये रहा आपका टेस्टी mushroom broccoli की रेसिपी। I hope आप लोग को ये छोटा सा वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को LIKE ज़रूर करिएगा, चैनल पर नया है तो SUBSCRIBE भी कर लीजिएगा।